नमस्कार दोस्तों, आज हम टॉपिक लेकर आए हैं कि किसी को कैसे आप पहचान पाएँ कि वो आपका अपना है या पराया। कहीं वो मीठी छुरी बनकर आपके पीठ में छुरा भोंकने की फिराक में तो नहीं। आज हम इसी टॉपिक पर आपको समझाने की कोशिश करेंगे कि कैसे आप किसी को पहचान कर उनसे सतर्क रह सकते हैं, या फिर उम्र भर वो आपको मूर्ख बनाता रहेगा, आपका मिसयूज करते रहेगा, आपके भावनाओं के साथ खिलवाड़ करता रहेगा। वैसे तो चाणक्य ने बहुत सारे नियम बतलाए हैं लोगों को पहचानने की, यहाँ तक कि पति पत्नी को भी पहचानने की नियम बतलाए हैं। वैसे कहते हैं पति पत्नी का जोड़ी स्वर्ग में बनकर तय आता है, तय होकर आता है, और ये जोड़ी सात जन्मों का है। तो ऐसे में हम बात कर रहे हैं कि कैसे किसी को पहचाने। अब हम सबसे पहले तो टॉपिक लेते हैं कि कोई व्यक्ति आपका शत्रु है या नहीं, ये कैसे जानेंगे, खासकर जब वो लोभी हो। देखिए, लोभी यानी लालची व्यक्ति, उसका पूरा मोह धन में ही होता है, और ऐसे लोग अपने धन की परवाह अपनी जान से भी ज़्यादा करते हैं। और इनके घर अगर आप कभी कुछ मांगने चले जाएं, कुछ आपको ज़रूरत है, तो ये आपको शत्रु के समान ही देखेंगे। इन्हें दान पुण्य से कोई मतलब नहीं है और ना ही किसी की हेल्प करने में कोई विश्वास होता है। अब दूसरा लक्षण बतलाते हैं, बुरे चरित्र वाली स्त्री का शत्रु उसका पति होता है। कोई स्त्री बुरे चरित्र वाली है और धार्मिक है, चरित्रहीन है, तो ऐसी स्त्रियों के सबसे बड़े शत्रु उसके पति ही होते हैं, क्योंकि पति ऐसा करने से उन्हें रोकता है तो वह पति को ही शत्रु समझने लगती है। यदि पति और पत्नी दोनों में से कोई एक भी इन बुराइयों में घसीटा हुआ है, लिपटा हुआ है, तो ऐसे में उनके साथी को यानी दूसरे को इसके परिणाम तो भुगतने ही पड़ेंगे। पत्नी की गलतियों की सज़ा पति को मिलेगी और पति की गलतियों की सज़ा पत्नी को भुगतनी होगी। अब बात करते हैं मूर्ख जो होते हैं उनका उपदेश देने वाला शत्रु होता है, यानी मूर्ख को अगर आप समझाने जाइएगा तो वो आपको शत्रु ही समझने लगेगा। जो लोग मूर्ख होते हैं वे ज्ञानी लोगों को शत्रु मानते हैं, और मूर्ख व्यक्ति के सामने यदि यदि कोई उनको समझाने की कोशिश करता है तो उसे लगता है कि मैं ही सबसे बुद्धिमान हूँ और सामने वाला खामखा हमें नीचा दिखाने की कोशिश कर रहा है। उन्हें आपकी अच्छी बातें भी चुभेगी, क्योंकि वह इन बातों पर अमल नहीं कर सकता है। मूर्ख का स्वभाव उसे ज्ञान से दूर रखता है। जैसे चोर का शत्रु चंद्रमा है, क्योंकि चोर को तो अंधेरे में चोरी करने की आदत है, अब चंद्रमा की रोशनी में तो वो चोरी कर पाएगा नहीं, तो वो चंद्रमा से ही बैर कर बैठता है। आपने देखा होगा बहुत सारे व्यक्ति उनके पास सब कुछ रह के भी दुखी होने का नाटक करते हैं और हमेशा एक ही रोना रोएंगे, मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं है, अकारण ही वो दुखी रहते हैं। हमेशा ईश्वर को कोसेंगे और उनके पास जो भी है उनसे वो संतुष्ट नहीं होते। दूसरों का सुख देखकर, दूसरों की खुशियाँ देखकर वो जलते रहते हैं। ऐसे लोगों से आपको दूर ही रहना चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग हमेशा नकारात्मकता ही फैलाते हैं और हमेशा दुखी भी रहते हैं। और इनके संपर्क में अगर आप आए तो उनकी दुख भरी व्यर्थ की बातें सुन सुनकर दुखी खुद भी हो जाएंगे। कोई व्यक्ति बीमार है, अगर आप उनकी बीमार उनके संपर्क में आते हैं, उनसे बातचीत करते हैं, आप चाहते हैं कि उनकी बीमारी ठीक हो जाए, उन्हें सहानुभूति के दो शब्द कहते कहेंगे, लेकिन वो व्यक्ति क्या करता है, आपके पास तमाम तरह के दुखड़े रोने लगता है और आपको भी दुखित कर देता है। आप तो गए थे उन्हें सांत्वना देने, पर आप खुद ही दुखी होके चले आते हैं। तो इस टाइप के लोगों से दूर रहने में ही भलाई है, क्योंकि रोगी से मिलते समय उचित सावधानी जरूर रखना चाहिए। किन पर विश्वास ना करें। आप यदि किसी चतुर और चालाक व्यक्ति का धन एकाएक देखेंगे कि चौपट हो गया है, तो वह आपसे मदद करने के लिए तरह तरह की बातें करेगा। तो उनकी बातों पर एकदम से विश्वास नहीं करनी चाहिए, क्योंकि जो चालाक लोग होते हैं अपना स्वार्थ सिद्ध करने के लिए कोई ना कोई प्रपंच रच ही लेते हैं और इनकी बातों में फंसने पर हमारा ही नुकसान होता है। तो इन बातों का ध्यान रख के आप चाणक्य की नीति पे चलकर बहुत हद तक बुरी संगति से, बुरे लोगों से, बुरी चीज़ों से दूर रह सकते हैं। आप उनके व्यवहार से पहचान पाएंगे कि उनसे दूर रहने में ही भलाई है और फिर कभी जीवन में धोखा नहीं खाएंगे। हमारे आचार्य चाणक्य ने और भी बहुत सारी चीज़ें बतलाई हैं, हम अगले एपिसोड में लेकर आएंगे। फिलहाल हम आपसे विदा लेते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हम फिर मिलेंगे। धन्यवाद।